हेलो दोस्तों, एक बार दोबारा से आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Vivek Rana स्टॉक्स पर दिल से। दोस्तों अगर आप चैनल में नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल को दबाना ना भूलना। और दोस्तों एक छोटी सी अनाउंसमेंट भी करनी है। दोस्तों अनाउंसमेंट इस प्रकार से है कि बहुत सारे लोग मुझे कह रहे हैं सर आप पेड कोर्स लेके आइए, तो मैं पेड कोर्स तो नहीं लेके आ रहा हूँ, अभी मैं आपको सिर्फ एक फ्री कोर्स देना चाहता हूँ, ठीक है। तो अगर आपको फ्री कोर्स में पार्टिसिपेट करना है तो बहुत सिंपल रूल्स है। इस वीडियो को जितना हो सके फेसबुक में शेयर कर देना। शेयर करने के बाद संडे को संडे को आपको एक क्लास का लिंक दे दिया जाएगा जिसको आप एक्सेस कर सकते हो, और आपको हर संडे एक क्लास होगी, ठीक है। तो हर संडे अगर क्लास होगी तो भाई अगर आप वीडियो को सिर्फ एक बार शेयर कर दोगे, इसका मतलब ये नहीं कि आपको रोज़ाना हर संडे आपको मैं क्लास में ले लूँगा, नहीं, आपको रोज़ाना हमारे वीडियोस को शेयर करना लगातार, ठीक है। फिर ताकि हर संडे जो भी क्लास होगी, कोई जो चीज़ जो चीज़ मुझे आती है वो चीज़ आपको सिखाने का प्रयास करूँगा। डेफिनेटली आपका लर्निंग भी होगी और साथ में अर्निंग भी हो सकती है। अगर आप सीखना चाहते हो, बिगनर हो, स्टॉक मार्केट में नए आए हैं, तो डेफिनेटली शेयर कर देना फेसबुक, ट्विटर, टेलीग्राम, व्हाट्सएप में। और शेयर करने के बाद हमारी वी आर स्टॉक्स करके इंस्टाग्राम I D है, वहाँ मुझे टैग कर देना स्क्रीनशॉट, ताकि मैं आपको क्लास का लिंक दे सकूँ। दोस्तों अब बात करते हैं आज के हमारे debt free penny stock की, जो करंटली एक रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है, राइट। और स्टॉक लगातार बहुत दिनों से बहुत सारे लोग इसके बारे में पूछने में लगे हैं, सर इसके ऊपर वीडियो बनाओ, वीडियो बनाओ। दोस्तों आप बोल सकते हो एक तरह का मेरा रिव्यू है, मैं आपको सजेस्ट नहीं कर रहा हूँ कि स्टॉक को बाय करो, बाकी आपकी मर्जी, अगर आपको बाय करना तो आप कर सकते हो कि भैया आपका अपना पैसा है, राइट, आपको जो अच्छा लगता है आप कर सकते हो। और दोस्तों आप बता भी सकते हो कि आपको वीडियो कैसा लगा आ, नीचे कमेंट करके, और साथ में आप खुद के कुछ स्टॉक्स हमें रिकमेंड कर सकते हो। अगर मुझे अच्छा लगेगा तो डेफिनेटली मैं उसके ऊपर वीडियो बना के आपकी हेल्प कर सकता हूँ कि स्टॉक का चार्ट पैटर्न ये कह रहा है, बेस्ट एंट्री प्राइस ये होगी, स्टॉप लॉस ये होगा, टारगेट ये होगा। और दोस्तों कभी कभार आपका रिप्लाई करने में टाइम लग जाता है, उसके लिए माफ़ी चाहूँगा भैया, क्या करें, बहुत सारे कमेंट आते हैं, सबके रिप्लाई उत्तर देना पॉसिबल नहीं हो पाता है, ठीक है। तो मैं आपको लेके चलता हूँ स्टॉक के नाम की तरफ। तो दोस्तों देख सकते हो मैंने इसका गूगल में चार्ट खोला हुआ है, इसको बोलते हैं Lloyd Lloyd steel industry limited. जी हाँ दोस्तों, नाम थोड़ा अटपटा है, आप मैनेज कर लेना, ठीक है। एन एस सी में लिस्टेड कंपनी है। और दोस्तों आप देख सकते हो स्टॉक आज एक रुपये बीस पैसे के आसपास ट्रेड कर रहा है, और इसमें आप बोल सकते हो जिग जैक फॉर्मेशन हो रहा है, मतलब इस पर ट्रेडिंग हो रही है, बाय सेल हो पा रहा है, क्योंकि हमें साफ पता चल रहा है इधर से, ठीक है। दोस्तों अगर बात करते हैं स्टॉक के ऑल टाइम परफॉर्मेंस की, दोस्तों आप देख सकते हो स्टॉक ने चार रुपये का हाई लगाया, चार रुपये का हाई लगाने के बाद स्टॉक नीचे गिरा है ऑलमोस्ट सपोर्ट लेके, ठीक है। फोर्टी फाइव पैसे का सपोर्ट लेके ऊपर जाने का प्रयास कर रहा है, और फोर्टी फाइव पैसे इसका एक अच्छा खासा डबल बॉटम फॉर्मेशन इसमें हो रहा है, ठीक है। दोस्तों अगर आप बात करते हैं स्टॉक में कामकाज की, तो दोस्तों आप देख सकते हो मैंने डेटा खोल रखा है एनएससी में, जैसे आपको पता है एनएससी में लिस्टेड कंपनी है, राइट। दोस्तों इसमें डेटा तो शो नहीं हो पा रहा है, ठीक है, मेरे ख्याल से टेक्निकल ग्लिच होगा। जहाँ तक मेरी नॉलेज कहती है आज भी अच्छी खासी क्वांटिटी स्टॉक में ट्रेड हुई है, ऑलमोस्ट नौ लाख के आसपास क्वान्टिटी ट्रेड हुई है और उसमें से मेरे ख्याल से फोर्टी टू फिफ्टी परसेंट के आसपास लोग घर लेके गए होंगे माल, क्योंकि penny stock है, आपको पता है penny stock में तो इतना माल लोग आराम से घर लेके चले जाते हैं। और दोस्तों देख सकते हो जो सेक्टर आता है स्टॉक का वो निफ्टी मेटल में आता है। दोस्तों जैसे आपको पता है Nifty metal almost almost last एक साल में सौ परसेंट की रिटर्न दे चुका है निफ्टी इंडेक्स, निफ्टी मेटल का इंडेक्स। तो डेफिनेटली भाई ये स्टॉक भी आप रडार में रख सकते हो। जो आप बोल सकते हो कि दोस्तों जो अच्छे स्टॉक्स है वो तो भाग चुके हैं, रैली दे चुके हैं, लेकिन दोस्तों जो गधे होते हैं, गधे मतलब जो penny stocks होते हैं, जो छोटे स्टॉक्स होते हैं, वो डेफिनेटली उसको रैली को बाद में कैचअप करते हैं। तो डेफिनेटली ये स्टॉक बाद में कैचअप कर सकता है रैली को, ठीक है। तो बात करता हूँ कंपनी का चार्ट कि भैया lloyd steel का जो चार्ट है, ये स्टॉक का चार्ट मुझे पसंद क्यों आ रहा है। तो आप देख सकते हो मैंने बहुत सिंपल है, ये स्टॉक का जो बाय प्राइस है वो एक रुपये के आसपास बहुत अच्छा बैठता है, ठीक है। मैं टोटली एग्री कर रहा हूँ कि एक रुपये is the best price to enter, right. लेकिन स्टॉप लॉस अगर आपको लगाना है तो अस्सी पैसे के नीचे स्टॉप लॉस लगा लेना, ये लास्ट स्विंग, ये लास्ट स्विंग हमारा स्टॉप लॉस होना चाहिए इस स्टॉक में। लेकिन दोस्तों अगर आप ध्यान से देखोगे, मैंने बहुत सिंपल काम किया, एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करी है इस हाई से लेके इस हाई तक। अगर आप इसको मिलाओगे आपस में तो दोस्तों आप देख सकते हो ये चीज़ सपोर्ट की तरह काम कर रहा है और हमें बिल्कुल स्टॉक ने उसी प्राइस में सपोर्ट लिया भी है, ठीक है, देख सकते हो ये रहा। तो दोस्तों अगर आप स्टॉक में गैम्बल खेलना चाहते हो, ठीक है, ट्रेडिंग करना चाहते हो, स्विंग ट्रेडिंग करना चाहते हो, पैसा लगाना चाहते हो और आपको अगर पंद्रह से बीस परसेंट की रिटर्न मिलती है तो बहुत बढ़िया है, आप स्टॉक को बाय करके होल्ड कर सकते हो। लेकिन भाई जो ये स्टॉप लॉस है ना आपका, ये छोटा सा स्टॉप लॉस है मात्र एक रुपये पाँच पैसे का। स्टॉक अगर आपका एक रुपये पाँच पैसे के नीचे जाए ना तो आपका स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा इसमें शॉर्ट टर्म का, ठीक है। और आप वेट कर सकते हो आराम से। ये लास्ट स्विंग आपको दिख रहा है, ये लास्ट स्विंग जो हाई है वाला, ये आराम से आपको टारगेट दिखा सकता है। लेकिन दोस्तों अगर आप ध्यान से देखोगे, अगर आप इसको भी इससे मिलाओगे तो एक ही ऐसे लाइन खींच के आगे तो डेफिनेटली ये इसको टेस्ट कर सकता है आगे आराम से डेढ़ रुपये टारगेट, आराम से डेढ़ रुपये और एक रुपये साठ पैसे, एक रुपये सत्तर पैसे के आसपास डेफिनेटली एक बार प्रॉफिट बुकिंग इस स्टॉक में आप कर लेना। लेकिन अगर आप चाहो तो बाय कर सकते हो, लेकिन एक रुपये सात पैसे का, एक रुपये पाँच पैसे का स्टॉप लॉस लगा लेना शॉर्ट टर्म में। अगर बात करते हैं लॉन्ग टर्म में किसी ने स्टॉक को अगर होल्ड करा हुआ है तो 85 पैसे का आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए स्टॉक में, बस 85 पैसे का। और दोस्तों अगर आप ध्यान से देखोगे तो इसमें एक यू पैटर्न का फॉर्मेशन हो रहा है, जिसको मैं बहुत अच्छे तरीके से फॉलो करता हूँ। एक कप एंड हैंडल पैटर्न का ही फॉर्मेशन हो रहा है, तो आप बोल सकते हो कि पूरा कप बन चुका है। डेफिनेटली भाई अगर ये सक्सेसफुल हो जाता है तो डेफिनेटली आपको जो टारगेट है काफ़ी बड़े देखने को मिल सकते हैं, लेकिन स्टॉप लॉस आपका कप एंड हैंडल पैटर्न से भी 85 पैसे का ही निकल के आता है। तो 85 पैसे इज़ अ मेन हमारा स्टॉप लॉस होना चाहिए। तो 85 पैसे का स्टॉक अगर नीचे जाता है तो एक बार स्टॉक से डेफिनेटली हल्के हो जाना। तो चार्ट हमें ये कह रहा है, तो चार्ट हमें ये कह रहा है कि स्टॉक बाय करके हम होल्ड कर सकते हैं और इसका सेक्टर भी बहुत बाय की तरफ बुलिश है। लेकिन बात करते हैं कि कंपनी के प्रॉफिटेबल, कंपनी से प्रॉफिटेबल, कंपनी में कितने शेयर होल्डिंग पैटर्न है, प्लेज हो रखा है नहीं हो रखा है, एक बार हम वो भी देख लेते हैं। दोस्तों देख सकते हैं मैंने कंपनी के बारे में खोल रखा है। मेनली जो कंपनी एंगेज है एंड इंजीनियरिंग इक्विपमेंट्स के बनाती होगी है, राइट। और दोस्तों अगर बात करते हैं कंपनी का करंट मार्केट प्राइस, तो दोस्तों देख सकते हो चार एक सौ चार करोड़ के आसपास का मार्केट कैप है। करंट प्राइस चल रहा है एक रुपये बीस पैसे के आसपास, जैसे आपको पता है, और एक रुपये पचास पैसे के आसपास का हाई है और थर्टी फाइव पैसे का लो लगाया कंपनी ने, ठीक है। तो बुक वैल्यू के हिसाब से अपने बुक वैल्यू के आसपास ट्रेड कर रहा है और डिविडेंड कंपनी नहीं दे रही है आपको, ठीक है। अगर बात करते हैं company is a debt free company, जी हाँ दोस्तों company is almost debt free और अपने बुक से काफ़ी सस्ते में आपको मिल रही है। तो डेफिनेटली आप स्टॉक को रडार में रख सकते हैं। कुछ पॉजिटिव पॉइंट्स है इसके। और अगर बात करते हैं नेगेटिव पॉइंट्स के, दोस्तों देख सकते हो कंपनी आपको लगातार रिपीटेड प्रॉफिट दे रही है। रिपीटेड प्रॉफिट का मतलब होता है कि कंपनी इज़ अ प्रॉफिटेबल कंपनी। और दोस्तों कंपनी इसका स्टॉक का प्राइस इतना नीचे क्यों आया, बहुत सिंपल है, कंपनी की जो सेल्स थी लास्ट पाँच सालों में बहुत कम देखने को मिली है। अगर बात करते हैं कंपनी के प्रॉफिट की, तो क्वार्टरली रिजल्ट्स खोल रखे हैं। पहले हम देखते हैं कंपनी के सेल्स। तो दोस्तों सेल्स देखते हो कंपनी की ठीक ठाक है, ठीक है, उनतालीस करोड़ के आसपास की सेल है दिसंबर में। अगर नेट इनकम की बात करता तो कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है वो है 87 लाख रुपीज़ का, और उससे पहले 58 लाख का प्रॉफिट था, उससे पहले 28 लाख का प्रॉफिट था। तो मतलब कंपनी इसे लगातार आपको प्रॉफिट दे रही है बुक्स में कुछ ना कुछ निकाल के, तो ठीक ठाक है, कंपनी आपको कम से कम प्रॉफिट दे रही है। अगर बात करते ईयर एंड ईयर बेसिस के परफॉर्मेंस में, दोस्तों आप देख सकते हो कंपनी की जो सेल्स है वो थोड़ी डाउन हुई है इस करंट इस करंट ईयर में। टीटीएम में अगर आप देखते हो तो नब्बे करोड़ के आसपास की के आसपास आती है। लेकिन दोस्तों अगर आप उसके एक्सपेंस देखते हो तो बहुत ज़्यादा है। दोस्तों देख सकते हो जो टोटल सेल्स है और जो उसका एक्सपेंस है वो उससे ज़्यादा निकल के आ रहा है। तो कंपनी का मैनेजमेंट थोड़ा बेकार है। मैनेजमेंट में अगर कुछ तब्दीली की जाती है तो डेफिनेटली ये एक्सपेंस थोड़े कट हो सकते हैं। एक्सपेंस कट हो गए तो डेफिनेटली स्टॉक का जो प्रॉफिट है वो बड़ा आ सकता है, ठीक है। तो नेट इनकम दोस्तों आप देख सकते हो, नेट प्रॉफिट कंपनी तब भी एक्सपेंस रेशियो ज़्यादा होने के बावजूद भी कंपनी आपको प्रॉफिट दे रही है। इसका मतलब इनके इनकम अदर सोर्स से आ रहा होगा। जी हाँ दोस्तों देख सकते हो अदर इनकम इनकी काफ़ी बढ़िया है, ठीक है, इस वजह से स्टॉक ठीक ठाक लग रहा है। लेकिन दोस्तों अगर ये अपने एक्सपेंस पे कंट्रोल कर लेती है तो भाई ये जो प्रॉफिट आपको दिख रहे हैं ना ये काफ़ी बड़े हो सकते हैं। तो भाई डेफिनेटली स्टॉक को बढ़ा में रख सकते हो। कंपनी के जो प्रॉफिट है वो काफ़ी गजब और शानदार मुझे नज़र आ रहे हैं। डेफिनेटली दोस्तों इसके ऊपर मैं एक सेकंड वीडियो बहुत जल्द बनाऊंगा, उसमें शेयर करूंगा कि स्टॉक मुझे मैं किस प्राइस में एंट्री करने का प्रयास करूंगा, क्योंकि दोस्तों जो प्रॉफिट्स कंपनी के मैं देख पा रहा हूँ अभी ईयर और ईयरली बेसिस में वो काफ़ी खतरनाक लग रहे हैं मुझे कंपनी के प्राइस के हिसाब से। तो भाई डेफिनेटली मैं इसके ऊपर सेकंड वीडियो पक्का बनाऊंगा। अगर आप चाहते हो कि सेकंड वीडियो बनाया जाए तो डेफिनेटली नीचे कमेंट करो। और दोस्तों बात करते हैं कंपनी के रिजर्व की, बैलेंस शीट की, दोस्तों देख सकते हो रिजर्व तेईस करोड़ के आसपास का रिजर्व है और डेट मात्र तिहत्तर लाख रुपए का डेट है, जो अभी के अभी देखे डेट फ्री बन सकती है। आप बोल सकते हो company is almost debt free company. अगर बात करते हैं कंपनी के पास कैश फ्लो, तो दोस्तों आप देख सकते हो कंपनी के पास कितना कैश फ्लो है, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट एक सेकेंड है, ऑलमोस्ट दोस्तों 2.79 करोड़ के आसपास का कैश फ्लो मेंटेन है, बहुत बढ़िया है। अगर बात करते हैं शेयर होल्डिंग पैटर्न की, किस किस का पैसा लगा, दोस्तों देख सकते हो 46% के आसपास प्रमोटर का पैसा लगा और एक रुपये का प्लस नहीं किया हुआ है, और बाकी पैसा जो लगा हुआ आपके पब्लिक का लगा। तो डेफिनेटली भाई जो प्रमोटर होल्डिंग है वो ठीक ठाक है, इतनी नेगेटिव नहीं है कि स्टॉक आपका एक रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है। तो भाई डेफिनेटली आप स्टॉक में बैट लगा के भूल सकते हो। मेरे हिसाब से मैं टेक्निकल चार्ट के हिसाब से स्टॉक को 10 में से 10 नंबर देना चाहूँगा, और साथ में जिस प्राइस में आपको मिला उसमें उसमें भी इसको 10 में 10 नंबर देना चाहूँगा। साथ में भाई जो उस कंपनी के प्रॉफिट है उसके हिसाब से तो मैं स्टॉक को 10 में से 8 नंबर देना चाहूँगा प्रॉफिट के हिसाब से। डेफिनेटली भाई ये स्टॉक आपके पेनी स्टॉक पोर्टफोलियो में होना चाहिए long term के लिए। लेकिन इन्वेस्टमेंट करने से पहले जो 2% का रूल है उसको पक्का फॉलो कर लेना, राइट। अगर आप चाहते हो कि इसके ऊपर मैं कंटिन्यू वीडियो बनाऊं, आपको अपडेट देता रहूं, तो वीडियो को शेयर कर दो अभी के अभी फेसबुक, ट्विटर, टेलीग्राम, व्हाट्सएप जहां आप कर सकते हो। साथ में कमेंट करके बताओ कि इसके ऊपर आपका सेकंड पार्ट चाहिए नहीं चाहिए, क्योंकि मुझे लगता है ये स्टॉक अच्छा है। थोड़ा और डीप एक बार मैं इसकी रिसर्च कर लेता हूँ, फिर आपके साथ इसका सेकंड पार्ट लेके आऊँगा। तो तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, गुड नाइट, बाय।